हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है CivilPlusIT techno. दोस्तों आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे estimate के बारे में। दोस्तों आज के लिए मैंने आपके लिए एक estimate निकाला, प्रिपेयर किया है, उसको मैं आज आपको समझाऊंगा। ठीक है दोस्तों, तो चलो शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको दिखा दूँ एग्जीबिशन का लेआउट। दोस्तों ये है हमारे पास एग्जीबिशन का लेआउट। इसमें आप देख पा रहे हैं यहाँ पे जो इसकी लीन डाली हुई है मैंने सी सी एक छः बारह की, वो यहाँ पे हमें मैंने ली है ढाई फीट की। ठीक है दोस्तों, उसके अलावा जो हमने यहाँ पे pcc डाली हुई है एक चार आठ की, वो हमारे पास यहाँ पे दो फीट ली हुई है, इसकी जो ये विड्थ है। और ये दोस्तों मैंने ऊपर फिर से एक चार आठ की लीन ली, pcc ली है, ये हमारी ग्राउंड लेवल से अबव है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इसकी जो थिकनेस है, जो हमने लीन ली है, इसकी थिकनेस हमारे पास आठ इंच है। और उसके अलावा हमने जो pcc ग्राउंड लेवल की ब्लो जो की है वो एक पाँच इंच की है। ठीक है दोस्तों, एक फीट पाँच इंच की है। और सेम एट इज ऊपर जो हमने ली है वो ली है एक फीट तीन इंच की। ठीक है दोस्तों, उसके अलावा मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, ये है हमारे पास प्रॉपर प्लान। दोस्तों मैंने आपके लिए एक रूम प्रिपेयर किया है। इस रूम का जो डायमेंशन है वो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे अठारह feet into thirteen feet one inch का है। ठीक है दोस्तों, ये हमारे पास है। इसमें मैंने आपको दिखाने के लिए कि यहाँ पे एक डोर का साइज़ भी दे दिया है और डोर वहाँ पे दिखा भी दिया है ताकि उसके लिए कोई अलग से ऐड ना करना पड़े। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे मैंने आपके लिए एक सेक्शन कट किया है जो हमारे पास ये सेक्शन है। ठीक है दोस्तों, आप इस सेक्शन में देख पा रहे हैं कि यहाँ पे जो डोर मेंशन है वो डोर यहाँ पे दिखाई दे रहा है। उसके अलावा मैंने यहाँ पे ये आपकी फ़ायदे के लिए थोड़ा सा, ताकि आपको ईजिली समझ आए, उसके लिए यहाँ पे मैंने आपको एग्जीबिशन का भी दिखा दिया और उसके डायमेंशंस भी यहाँ पे मेंशन किए गए हैं कि मैं कौन से डायमेंशंस यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ पे क्या क्या है। ठीक है दोस्तों, उसके अलावा आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मैंने स्लैब डाली है। इस स्लैब की वैल्यू आप नीचे देख पा रहे हैं जो मैंने डेढ़ फीट, डेढ़ इंच जो है फ्लोर फिनिशिंग की है। उसके अलावा तीन इंच सीमेंट कंक्रीट है इसमें और उसमें साढ़े चार इंच ब्रिक प्लास्टर यूज़ हुआ है जो कि रैम्प किया गया अर्थवर्क में। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों ये यहाँ से आप देख पा रहे हैं ये हमारे पास ऊपर मैंने तीन फीट लिया है एक्स्ट्रा, जो हमारी रेलिंग होती है, रेलिंग के लिए जो हम मोस्टली यूज़ करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो मैं आइए आपको दिखाता हूँ कि estimate कैसे निकालते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपने क्या करना है, एग्जीबिशन इन फाउंडेशन। ठीक है दोस्तों, आपने ऊपर सारा ये सीरियल नंबर लिख लेना, पर्टिकुलर ऑफ आइटम लिखनी है, नंबर्स लिखने हैं, लेंथ, विड्थ और हाइट, उसका क्वांटिटी और यूनिट, आप कौन सी यूनिट में यहाँ पे estimate निकाले। दोस्तों मैं यहाँ पे क्यूबिक फीट में निकाल रहा हूँ, तो वो मैंने यहाँ पे मेंशन किए हुए हैं। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले हम चलते हैं एग्जीबिशन की तरफ। तो दोस्तों ये है हमारे पास एग्जीबिशन का प्लान।
ठीक है दोस्तों, उसमें मैंने क्या किया, दो लॉन्ग वॉल्स ली हैं। ठीक है सर दोस्तों, रूम में हमारे दो लॉन्ग वॉल्स हैं। यहाँ पे जो मैंने लेंथ ली है वो 18 पॉइंट थी। तो इसको दोस्तों मैं दिखाता हूँ आपको ये 19.75 कैसे आई है। इसके लिए हमें एक फार्मूला लगाना पड़ता है दोस्तों। जैसे कि हमारे पास देखिए, ये हमारे पास प्लान है। ठीक है दोस्तों, ये अपनी जो लॉन्ग वॉल है मेरी, ये आ गई यहाँ पे 18 फीट और ये शॉर्ट वॉल है वो आ गई यहाँ पे 13.1 इंच। ठीक है दोस्तों तो दोस्तों जब हम एग्जीबिशन करेंगे, एग्जीबिशन के लिए मैंने यहाँ पे विड्थ जो ली है वो ली हुई है दो फीट छः इंच लीन के लिए। ठीक है दोस्तों तो एग्जीबिशन के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें यहाँ से थोड़ा सा आउटर बाहर से लेना पड़ेगा, हमारी एग्जीबिशन ये होगी। दोस्तों ये मैं आउटर टू आउटर मेथड ले रहा हूँ इस तरीके से। दोस्तों आप देख पा रहे हैं, हमें एग्जीबिशन इस तरफ भी करनी पड़ेगी, बाहर की साइड भी करनी पड़ेगी और अंदर की साइड भी करनी पड़ेगी। ठीक है दोस्तों, तो हमें क्या करना है, यहाँ पे जो हमारी वॉल की विड्थ होगी नाइन इंच की होगी। ठीक है दोस्तों, ये हमारी वॉल की विड्थ होगी जो यहाँ पे हम बाद में वॉल करेंगे, हमें वो माइनस करना है इसमें। ये वॉल की विड्थ नाइन इंच होगी। ठीक है दोस्तों, उसके अलावा जो हमने एग्जीबिशन की है, जो हमें प्रॉपर एग्जीबिशन करनी है, वो हमने की है यहाँ पे दो फीट और छः इंच की। ठीक है दोस्तों, तो हमें क्या करना है, हमारा जो एटीन फीट है हमारे पास, उसमें से हमने माइनस करना है नाइन इंच। दोस्तों नाइन इंच को फीट में कन्वर्ट करने के लिए हमारे पास सिंपल फार्मूला होता है, जैसे नाइन इंच है तो हमारे से हमें बारह से यहाँ पे डिवाइड कर देना होता है और इसकी जो वैल्यू आएगी वो आएगी ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारे पास ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव आ गया। उसके अलावा हमें यहाँ पे प्लस करना है जो कि हमारी ये वृद्धि है, इसका हाफ हमने लेना है एक साइड से लॉन्ग वॉल का और एक हाफ लेना हमने अदर साइड से लॉन्ग वॉल का। तो दोस्तों ये जो टोटल बनेगा, टोटल हमारा बनेगा दो फीट छः इंच। दोस्तों हमें छः इंच को फीट में कन्वर्ट करना है तो उसके लिए सेम फार्मूला हमारे पास ये आ जाएगा। तो इसका जो वैल्यू आएगी वो आएगी हमारी पॉइंट फाइव। ठीक है दोस्तों, तो जब हम इसको दो फीट को इसमें छः इंच को प्लस करते हैं तो ये हमारा टोटल जो आएगा वो आएगा टू पॉइंट फाइव और जब इसको टोटल प्लस करेंगे तो ये हमारा पड़ेगा नाइनटीन पॉइंट सेवन फाइव। ठीक है दोस्तों, तो वही वैल्यू मैंने यहाँ पे ली हुई है। ठीक है दोस्तों, उसके अलावा मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे कि हमने शॉर्ट वॉल की वैल्यू इतनी कैसे आई है। दोस्तों हमारे पास शॉर्ट की वैल्यू की जो वैल्यू है वो हमारे पास है थर्टीन पॉइंट वन इंच।
थर्टीन फीट वन इंच। ठीक है दोस्तों, तो इसके लिए क्या है, इसके लिए आपको सेम फार्मूला ही लगाना है, लेकिन इस केस में आपको क्या करना है, आपको जो यहाँ पे थर्टीन दिया है और दोस्तों वन इंच को जब मैंने वन ट्वेल्व से डिवाइड किया तो इसकी जो वैल्यू आई है वो हमारे पास आई है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हमारा होगा ये ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट, यहाँ पे हम माइनस करेंगे ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव जो कि वैल्यू हमने ये ली हुई थी जो हमारी नाइन इंच की वॉल होगी उसकी। उसके बाद हमने इसमें से दोस्तों माइनस करना है two point seven five, two point five. ठीक है दोस्तों, जब इसको माइनस करेंगे तो हमारे पास जो वैल्यू आएगी वो होगी हमारे पास नाइन पॉइंट एट थ्री। ठीक है दोस्तों, ये है हमारे पास वैल्यू नाइन पॉइंट एट थ्री। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे नंबर ऑफ वॉल्स हमारे पास दो है, वो मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया, और शॉर्ट वॉल हमारे पास दो है। ठीक है दोस्तों, तो उसके बाद हमने यहाँ पे देखना है विड्थ, विड्थ इसकी कितनी है। तो दोस्तों एग्जीबिशन में आपको दिखा देता हूँ, हमारे पास जो मैक्सिमम विड्थ है वो दोस्तों ये है। ठीक है दोस्तों, वो हमें यहाँ पे दोस्तों ये यहाँ पे देखिए टू पॉइंट फाइव लिख दी है। जैसे कि मैं आपको अभी बताया कि जो हमारे पास यहाँ पे जो विड्थ है, जब इसको हम छः इंच को जब फीट में कन्वर्ट करेंगे तो इसे हम सिक्स से डिवाइड ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे तो और जो ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे तो इसका ये आएगा हमारे पास पॉइंट फाइव। तो जब हम टू प्लस पॉइंट फाइव करेंगे तो ये हमारे टू पॉइंट फाइव आएगा, तो ये हमारी आएगी विड्थ। ठीक है दोस्तों, तो मैंने यहाँ पे ये विड्थ लिख दी है। ठीक है दोस्तों, विड्थ हमारी जो है वो लॉन्ग वॉल के लिए भी और शॉर्ट वॉल के लिए भी सेम आएगी। उसका दोस्तों हमारे पास यही आएगी हाइट, कि हमारी हाइट कितनी है। ठीक है दोस्तों, तो हाइट के लिए आपको दोस्तों क्या करना है, आपने देखना है सिंपली यहाँ पे अपना कि कितना है हमारे पास। यहाँ पे ए, आ, हमने यहाँ पे ये आठ इंच लीन ली हुई है। ठीक है दोस्तों, तो ये तो हमारा लीन का है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो हम निकाल रहे हैं ये हमारा है एग्जीबिशन फाउंडेशन। तो हमने दोस्तों ये पूरा देखना है यहाँ से नीचे से लेके ऊपर तक अपना टोटल कितना आ रहा है। जब ये टोटल हम इसको निकालते हैं तो दोस्तों हमारा ये हमारा ये बनेगा क्या है दोस्तों, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे एग्जीबिशन में ये जो हमारे पास वैल्यू है, ये टोटल हाइट जो है देखिए यहाँ से यहाँ तक हमारे पास है, तो ये टोटल हमारे पास ये है टू पॉइंट टू फीट और तीन इंच। तो दोस्तों जब तीन इंच को हम डिवाइड करते हैं ट्वेल्व से तो हमारे पास वैल्यू जो आती है वो आती है पॉइंट टू फाइव। ठीक है दोस्तों, तो जब पॉइंट टू फाइव में हम टू प्लस करेंगे तो जो हमारी वैल्यू होगी वो आएगी टू पॉइंट टू फाइव। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे जो वैल्यू है मैंने ये हमारी आ चुकी है। ठीक है दोस्तों, जब दोस्तों इसको मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई करने के बाद हमारे पास ये क्यूबिक फीट में इतनी वैल्यू आएगी और उसके बाद में शॉर्ट वॉल की जो वैल्यू आएगी वो इतनी आएगी। तो जो हमारा टोटल होगा वो टोटल हमारा इतना होगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद जो हमारे पास नेक्स्ट दी है, नेक्स्ट हमारे पास है दोस्तों देखिए प्लेन प्लेन pcc है। प्लेन pcc की जो रेशियो मैंने ली हुई है वो ली है एक छः बारह की। इसमें हमारे पास एक सीमेंट है, छः सैंड है और ट्वेल्व जो हमारे पास है ग्रेडेड एग्रीगेट्स हैं, वो जो मैंने फोर्टी एम एम के लिए हुए हैं यहाँ पे। ठीक है दोस्तों, इसमें हम लेंगे शॉर्ट वॉल। दोस्तों देखिए हमारी जो फर्स्ट वॉल है लॉन्ग वॉल के, लॉन्ग वॉल के लिए हमने दो क्वांटिटी ले ली है। शॉर्ट वॉल के लिए भी हमने सेम दो वॉल्स है हमारे पास है। ठीक है दोस्तों, इसमें भी हमने लीन के लिए क्या करना है, इसमें दोस्तों हमारी थोड़ी सी वैल्यू चेंज होगी। इसमें क्या किया हुआ है हमने, इसमें आप देख पा रहे हैं जो हमारे पास वैल्यू है लीन के लिए, देखिए दोस्तों लीन की जो विड्थ है हमारे पास वो सेम रहेगी दो फीट और छः इंच, लेकिन जो इसकी थिकनेस है वो हमारी यहाँ पे आठ इंच हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो जो हमारी यहाँ पे थिकनेस है वो चेंज हो जाएगी, इसकी विड्थ सेम रहेगी लेकिन इसकी जो हाइट की थिकनेस है और हाइट है वो इसकी चेंज हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए दोस्तों हमारे पास जो टोटल था वो एटीन था, इसमें से हमने माइनस क्या करना है, हमें सेम सामने आपने इसको देख के रखना है, आप इसको देखेंगे तो आपको ईजिली समझ आ जाएगा। इसमें से हमने जो हमारी ये ब्रिक वॉल की है दोस्तों, ये हमें यहाँ से माइनस करनी है ब्रिक वॉल की जो हमारे पास नौ इंच की दी हुई है। ठीक है दोस्तों, उसको हमने यहाँ से माइनस करना है। जब हम नाइन इंच को कन्वर्ट करते हैं फीट में तो हमारे पास ये वैल्यू आती है। उसके बाद हमें इसमें से प्लस करना है, प्लस क्या करना है दोस्तों, प्लस हमें करना है ये वैल्यू। दोस्तों यहाँ पे वैल्यू थोड़ी गलत होगी, यहाँ पे भी दोस्तों सेम हमारे पास इतनी वैल्यू है जो nine point eight one eight three है वही यहाँ पे भी आनी थी। ठीक है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे हम देख पा रहे हैं जो हमारी एग्जीबिशन हुई है वो प्रॉपर लीन से हुई है, हमारी यहाँ से पूरी पूरी एग्जीबिशन हमने की है। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारी जो होगी वो सेम आएगी, जो हमारा पहला स्टेप था उसके इक्वल ही इसकी जो वैल्यू है वो सेम आएगी। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे हमारे पास लॉन्ग वॉल की और जो शॉर्ट वॉल है उसकी वैल्यू सेम होगी। उसके अलावा इसकी विड्थ मैं आपको बता चुका हूँ कैसे निकालनी है। इसमें दोस्तों थिकनेस हमारी यहाँ पे चेंज होगी। थिकनेस चेंज क्यों होगी, क्योंकि दोस्तों देखिए यहाँ पे थिकनेस हमारी चेंज इसलिए होगी क्योंकि जो हमारी पहले हमने जो फर्स्ट स्टेप में ली थी वो हमारी पूरी यहाँ से लेके ग्राउंड लेवल के नीचे तक जितनी भी हमने एग्जीबिशन की थी उसकी प्रॉपर हाइट ली थी। लेकिन इस केस में हम क्या करें, हम ले रहे हैं यहाँ पे एक छः बारह जो कि हमारी कंक्रीट सीमेंट कंक्रीट की वैल्यू है जो हम डालेंगे इसमें। ठीक है दोस्तों, तो हम जो ले रहे हैं तो इसकी थिकनेस जो हमारे पास है वो एट इंच है। तो दोस्तों जब हम एट को ट्वेल्व से डिवाइड करते हैं तो हमारे पास जो वैल्यू आती है वो आती है पॉइंट सिक्स सिक्स। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हमने वो वैल्यू यहाँ पे ली हुई है। तो उसके अलावा इसमें आप फार्मूला लगा के यहाँ पे आपकी क्वांटिटी निकल जाएगी।
और उसके बाद आपको इसके दोनों को प्लस कर लेना है। ठीक है दोस्तों, उसके अलावा मैं आपको नेक्स्ट जो स्टेप है हमारे पास, वो हमारे पास है प्लेन सीसी, जो कि हमने यहाँ पे यूज़ की है एक चार आठ की। ठीक है दोस्तों, इसमें एक सीमेंट है, चार आपके सैंड्स आ जाएंगे और आठ आपके एग्रीगेट्स के स्टोन्स के आ जाएंगे, जो मैंने यहाँ पे फोर्टी एम एम लिया हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो उसमें जब हम लॉन्ग वॉल्स लेते हैं तो लॉन्ग वॉल्स हमारे पास दो आएंगी, शॉर्ट वॉल हमारे पास दो होंगी। दोस्तों इसमें जो वैल्यू है वो शॉर्ट वॉल की वैल्यू और जो लॉन्ग वॉल की वैल्यू है वो चेंज हो जाएगी। मैं आपको दिखाता हूँ लॉन्ग वॉल की वैल्यू चेंज कैसे होगी। दोस्तों इसमें आपने क्या करना है, इसका आपका सिंपल ये है कि दोस्तों देखिए यहाँ पे हम आपको डायग्राम की मदद से समझाता हूँ। ये देखिए वैल्यू यहाँ पे एक चार आठ हम जो ले रहे हैं यहाँ पे pcc, उसकी जो विड्थ है दोस्तों यहाँ पे चेंज होगी। और यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे हैं ढाई फीट थी, लेकिन यहाँ पे सिर्फ दो फीट रह गई है। और सेम उसी के साथ में इसकी जो हाइट है ये भी चेंज हो गई है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हमने क्या किया है, जब हम इसको निकालते हैं, इसको निकालने के लिए हमने क्या किया यहाँ पे, तो जो हमारे पास था एटीन पॉइंट, दोस्तों ये हमारे पास एटीन है इसका, और ये हमने इसमें से माइनस करना है, साथ में इसमें जो प्लस करना है वो करना है हमने यहाँ पे दो। पहले हमने जो प्लस किया था यहाँ पे हमने प्लस किया था टू पॉइंट फाइव, लेकिन यहाँ पे हमने दो प्लस करना है, तो जिसकी वैल्यू जो हमारे पास आएगी टोटल, वो हमारे पास जो वैल्यू होगी इसकी वो होगी नाइनटीन पॉइंट टू फाइव। ठीक है दोस्तों, उसके अलावा दोस्तों हमारे पास शॉर्ट वॉल की value same short wall short wall की वैल्यू निकालने के लिए हमने सेम फार्मूला लगाना है। इसमें से हमने zero point seven five minus करना है, उसके अलावा हमने इसमें से माइनस करना है दो। तो वैल्यू दोस्तों देखिए यहाँ पे जो हमने लॉन्ग वॉल में जो प्लस किया था वही हमने सेम शॉर्ट वॉल में माइनस करना है। तो जब इसमें से हम माइनस करते हैं तो हमारे पास जो वैल्यू आती है वो आती है टेन पॉइंट टू फाइव। ये दोस्तों हमारी क्यूबिक फीट में है, आपको याद रखना कि हम यहाँ पे क्यूबिक फीट जो है यूनिट यूज़ कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो सेम इसकी जो विड्थ आएगी दोस्तों, जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हमारे पास जो मैंने प्लान लिया हुआ है, इसमें देखिए दो फीट हमारे पास वैल्यू है विड्थ की, विड्थ है जो हमने एक चार आठ की यूज़ की। आपको हमेशा याद रखना है जो भी आप स्टेप कर रहे हैं उसका जो आपको यूनिट है वो आपको याद रखना है कि हाँ यहाँ पे हमने क्या यूज़ कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे हम जो pcc है वो एक चार आठ की यूज़ कर रहे हैं और उसकी विड्थ जो है दो दी हुई है। सब आप सेम यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे पास दो है। ठीक है दोस्तों, उसके अलावा जो इसकी हाइट है वो इसकी हाइट दोस्तों हमारे पास ये है एक फीट पाँच इंच। जब हम पाँच को ट्वेल्व से डिवाइड करते हैं तो दोस्तों हमारे पास जो वैल्यू आती है वो आती है पॉइंट फोर वन। तो उसमें हमने एक फीट प्लस करना है तो हमारा आ जाता है वन पॉइंट फोर वन। ठीक है दोस्तों, तो ये भी स्टेप हमारा क्लियर हो चुका है। उसका दोस्तों आप देख रहे हैं कि यहाँ पे हमने यूज़ करनी है शटरिंग। ठीक है दोस्तों, शटरिंग के लिए क्या करना है आपने, शटरिंग के लिए सेम फार्मूला है कि आपने जो लॉन्ग वॉल है दोस्तों, शटरिंग का यूज़ हमें इसलिए करना पड़ेगा क्योंकि देखिए यहाँ पे हमने जो लीन ली हुई है, ये लीन की जो विड्थ है वो एज़ कंपेयर टू जो हमारा pcc है एक चार आठ का उससे ज़्यादा है। तो दोस्तों अगर हम यहाँ पे अगर शटरिंग नहीं प्रोवाइड करेंगे अगर यहाँ पे हम शटरिंग नहीं लगाएंगे तो इससे क्या होगा, जो हम यहाँ पे पेस्ट डाल रहे हैं वो यहाँ से बिखर जाएगा और वो पूरा का पूरा स्पेस जो हमने एग्जीबिशन किया होगा वहाँ पे वो उसको कवर कर लेगा, जिससे आपने जो estimate बनाया होगा वो estimate आपका गलत हो जाएगा और आपको वहाँ पे एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा या फिर आपका एक्स्ट्रा खर्चा हो जाएगा। तो उसके लिए हम दोस्तों क्या करते हैं, शटरिंग यूज़ करते हैं। शटरिंग से क्या होगा, हम यहाँ पे प्लेट्स लगा देंगे, जो हमारी स्टील प्लेट्स होती हैं उनको लगाने से क्या होगा, हम मसाला इसके अंदर भरेंगे, जो भी हमारे पास कंक्रीट मिक्सचर होगा वो हम यहाँ पे डालेंगे। जैसे कि हमने लिया हुआ एक चार आठ का, वो हम इसमें डालेंगे। तो वो जो है दोस्तों वो यहाँ पे ही इतना ही इसको एडजस्ट हो जाएगा और आगे को नहीं जाएगा। तो इसलिए हम दोस्तों यहाँ पे करते हैं शटरिंग यूज़। तो शटरिंग यूज़ करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना है, जैसे हम मैप में देख पा रहे हैं दोस्तों हमारे पास ये है वैल्यू। तो इसमें शटरिंग यूज़ करने के लिए आपको क्या करना है, आपको जो लॉन्ग वॉल है दोस्तों, जो लॉन्ग वॉल आपको दो तरीके से लेनी है। लॉन्ग वॉल को एक आउटर साइड लेना है और एक लेना है आपको इन साइड। ठीक है दोस्तों, लॉन्ग वॉल हमारे पास दो तरह की आएंगे, एक जो लॉन्ग वॉल होगी वो आएगी आउटर साइड, उसके अलावा जो एक लॉन्ग वॉल होगी वो आएगी हमारी इन साइड। क्योंकि दोस्तों देखिए जो हम शटरिंग प्रोवाइड करेंगे, मैं आपको यहाँ से दिखाता हूँ, जो शटरिंग प्रोवाइड करेंगे एक शटरिंग का पोर्शन जो है हमें यहाँ से कवर करना पड़ेगा, यहाँ पे शटरिंग हमें प्रोवाइड करनी है, दूसरी शटरिंग हमें प्रोवाइड करनी है इस साइड से। ठीक है दोस्तों, तो जो यहाँ पे इसकी विड्थ होगी as compare to inner side वो इसकी अलग होगी। ठीक है दोस्तों, आप समझ पा रहे हैं, यहाँ पे इसकी विड्थ एक्स्ट्रा होगी और जो अंदर की तरफ हम यहाँ पे जो शटर प्रोवाइड करेंगे उसकी विड्थ हमारी दोस्तों यहाँ पे अलग होगी। ठीक है, होपफुली आप समझ पा रहे हैं। तो दोस्तों उसके लिए हमें क्या करना है, उसके लिए हमें सिंपली कुछ नहीं करना है। हमने क्या करना है, यहाँ से जब हम यहाँ पे वैल्यू प्रोवाइड करेंगे हमारी जो वैल्यू होगी सेम इट इज़ ये वाली आ जाएगी। उसके अलावा आउटसाइड के लिए हमारी सेम रहेगी दोस्तों, जितनी वैल्यू हमने निकाली थी एग्जीबिशन के लिए और pcc प्रोवाइड करने के लिए निकाली थी वो हमारे पास सेम लॉन्ग वॉल के लिए आ जाएगी। उसके अलावा जो दोस्तों इसकी हाइट है वो हाइट यहाँ पे चेंज हो जाएगी। हाइट के लिए आपको क्या करना है, आपको सिंपली अपना जो मैंने आपके लिए यहाँ पे जो ये बनाया हुआ है प्लान का, इसमें आपने देखना है हमें शटरिंग यहाँ से लेके यहाँ तक प्रोवाइड करनी है। तो जो हमारे पास ये विड्थ है ये, ये आपने कंसीडर करनी है हाइट, क्योंकि दोस्तों ये तो हमारी टोटल एग्जीबिशन के इक्वल है, लेकिन जो हमारे पास ये हमने जो pcc डाली है ये हमारी एग्जीबिशन के इक्वल नहीं है। तो हमें यहाँ पे जो शटरिंग प्रोवाइड करनी है, स्टील प्लेट्स प्रोवाइड करनी है, उसके लिए हमें ये, ये वाली हाइट लेनी पड़ेगी। तो दोस्तों जब हम इसको पाँच को डिवाइड करते हैं तो हमारा जो वैल्यू आती है वो हमारी एक फिट की इतनी आ जाएगी दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो ये वैल्यू हमारे पास आ जाएगी। उसके अलावा जो हमारी शॉर्ट वॉल की आउटसाइड है, ठीक है दोस्तों, शॉर्ट वॉल के आउटसाइड का क्या मतलब है दोस्तों, हमारे पास जो ये शॉर्ट वैल्यू है हमारी, ये जो हमने ले रखी है हमारी जो शॉर्ट शॉर्ट वॉल है यहाँ पे, ये शॉर्ट वॉल का क्या यूज़ है दोस्तों। देखिए दोस्तों जब हम लॉन्ग वॉल निकालते हैं तो इसका लॉन्ग वॉल जो हमारी है वो हाफ ऑफ ये कंसीडर कर लेती है और आधा यहाँ से ले लेती है। सेम ये बोथ साइड से इतना इतना ले लेगी हमारी, ठीक है दोस्तों। तो उसका जो शॉर्ट वॉल बचती है हमारी, वो शॉर्ट वॉल यहाँ तक रह जाती है। ये शॉर्ट वॉल यहाँ से लेके इतना जो पोर्शन है वो शॉर्ट वॉल का रह जाएगा। तो उसके लिए दोस्तों हमें क्या करना है, उसके लिए हमें दोस्तों यहाँ पे करना है क्या है, यहाँ पे जो हमारे पास वैल्यू दी हुई है इलेवन पॉइंट सेवन फाइव जो हमारे पास वैल्यू आई है वो आई है दोस्तों। अगर हम थर्टीन पॉइंट ज़ीरो एट में से माइनस करेंगे वन पॉइंट फाइव को माइनस करेंगे दोस्तों तो हमारे पास ये वैल्यू आ जाएगी। और दोस्तों ये जो वन पॉइंट फाइव है ये हमारा वैल्यू जो है वो नाइन इंच की वॉल की है। एक नाइन इंच की वैल्यू अपने पास दोस्तों ये है और सेम इट इज़ दूसरी नाइन इंच की वॉल की वैल्यू भी हमारे पास ये है। तो ये इसको जब टोटल करते हैं तो ये हमारा होगा वन पॉइंट फाइव आ जाएगा। तो इसको हमें यहाँ से थर्टीन पॉइंट ज़ीरो एट में से माइनस करने के बाद हमारे पास ये वैल्यू आ जाएगी। उसके बाद सेम हमारे पास जो लॉन्ग वॉल है इन साइड के लिए दोस्तों जब हम यूज़ करेंगे तो सेम हमें लॉन्ग वॉल के लिए भी यहाँ से एटीन पॉइंट में से हमें माइनस करना है यहाँ पे वन पॉइंट फाइव। दोस्तों इसकी वैल्यू थोड़ी सी यहाँ पे गलत हो गई है। एटी में से हम जो इसको वन पॉइंट माइनस करेंगे तो सेवेंटी सिक्सटीन पॉइंट ये दोस्तों हमारा ये आएगा सिक्सटीन पॉइंट फाइव आएगा हमारा, ठीक है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों शॉर्ट वॉल के लिए जो हम इनसाइड यूज़ करेंगे उसके लिए सेम हमें यहाँ से माइनस करना पड़ेगा जो वैल्यू मैंने कही थी आपको, जैसे कि हमने यहाँ से ये दोस्तों ये माइनस की थी, उसके बाद हम सेम इसको माइनस करेंगे तो हमारे पास जो वैल्यू आएगी वो इतनी आएगी। इसके अलावा दोस्तों इसमें से हमने थोड़ा सा जो हमारे पास है इसका सेवन पॉइंट फाइव का हाफ करना है हमने यहाँ से, इसका जो हाफ हम लेंगे वो हमारे पास आ जाएगा ऑलमोस्ट पॉइंट थ्री एट फाइव, ठीक है दोस्तों। वो हम इसमें से माइनस करेंगे माइनस पॉइंट थ्री सेवन फाइव, ठीक है दोस्तों। तो हमारे पास ये जो वैल्यू है वो आ, ठीक है दोस्तों। तो जो हाइट हमने कंसीडर करनी है वो ये हाइट कंसीडर करनी है और इस हाइट को जब डिवाइड करेंगे दोस्तों तो हमारी ये वैल्यू आ जाएगी, ठीक है दोस्तों। उसका नेक्स्ट जो हमारे पास स्टेप है दोस्तों वो आ गया हमारा ब्रिक वर्क। ब्रिक वर्क के लिए क्या करना है हमें, हमें जो रेशो लिया है वो एक छः की ली है। तो लॉन्ग वॉल के लिए जो दोस्तों हमारे पास आएगी वैल्यू वो हमारे पास दो वॉल लॉन्ग वॉल की दो आ जाएंगे और इसकी जो वैल्यू होगी वो एटीन रहेगी। एग्जैक्ट पूरा का पूरा देखिए दोस्तों, जो हम लॉन्ग वॉल ब्रिक के लिए यूज़ करेंगे तो हम पूरे अपनी जो लॉन्ग वॉल है वो पूरी ही कंसीडर करेंगे यहाँ से।
इसमें कोई हम कट नहीं करेंगे, कोई माइनस नहीं करेंगे वैल्यू। ठीक है दोस्तों, उसके बाद जब हम शॉर्ट वॉल के लिए यूज़ करेंगे तो शॉर्ट वॉल के जो यूज़ करेंगे दोस्तों, उसमें हमें यहाँ पे माइनस करना है। यहाँ पे हमें थर्टीन पॉइंट ज़ीरो एट में से दोस्तों हमें जो माइनस करनी है वैल्यू, वो हमने माइनस करनी है यहाँ पे पॉइंट सेवन फाइव दोस्तों, यहाँ पे हमने वैल्यू जो है वो माइनस करनी है पॉइंट सेवन फाइव। ठीक है दोस्तों, तो जब हम ये वैल्यू माइनस करते हैं यहाँ पे तो हमारे पास ट्वेल्व पॉइंट थ्री थ्री आ जाएगा। उसके अलावा नाइन इंच की जो विड्थ है वो दोस्तों ये पॉइंट ज़ीरो सेवन फाइव होती है, इसको मैं नाइन इंच को फीट में कन्वर्ट किया हुआ है। उसके अलावा हमारे पास जो हाइट मैंने वॉल्स की ली है वो हाइट ली है दस फीट। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारे पास वैल्यू आ जाएगी इसकी क्वांटिटी। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैंने एक ही डोर मेंशन किया हुआ है। उसके अलावा दोस्तों मैंने यहाँ पे एक जो विंडो है वो बनाई हुई है। तो दोस्तों जो विंडो लगाई है यहाँ पे, तो जो विंडो की हमारे पास जो वैल्यू है वो मैंने यहाँ पे कंसीडर की हुई है चार फीट उसकी दोस्तों विड्थ है। और जो हमारी वॉल की जो थिकनेस है दोस्तों, ये देखिए दोस्तों ये डिडक्शन है जो हम डिडक्शन कर रहे हैं, ये डिडक्शन की वैल्यू है जो हमने ब्रिक वर्क में यूज़ करना है डिडक्शन। ठीक है दोस्तों, तो उसके लिए ये वैल्यू ली हुई हमने। तो यहाँ पे हमारी जो वॉल मतलब डोर के लिए जो हमारी थिकनेस होगी वो सेम वॉल की विड्थ के इक्वल होगी, थिकनेस के बराबर होगी। उसके अलावा जो इसकी मैंने विड्थ ली हुई है, हाइट और विड्थ जो हमने ली है वो चार चार ली हुई है। ठीक है दोस्तों, उसके अलावा जो डोर मैंने लिया है यहाँ पे डोर मैंने फोर फीट का कंसीडर किया है और वॉल की वैल्यू आपकी सेम रहेगी। और यहाँ पे जो हाइट है वो डोर की वो सात फीट ली है मैंने दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो जब हम इसको प्लस करेंगे तो हमारे पास ये वैल्यू आएगी और इस वैल्यू को दोस्तों हमें यहाँ से करना है, इसमें से माइनस, इसमें से माइनस करने के बाद दोस्तों हमारे पास ये टोटल वैल्यू आती है। तो ये हमारा जो है ब्रिक वर्क की वैल्यू आ जाएगी, जो हमारा ब्रिक वर्क में जो क्यूबिक फीट हमारा जो यूज़ हुआ है। ठीक है दोस्तों, उसके अलावा दोस्तों हमारे पास जो अभी नेक्स्ट जो स्टेप है वो हमारे पास है earth work and filling brick work में। ठीक है दोस्तों, इसमें हमने क्या करना है, इसमें हमने सिंपली जो हमारा नीचे जो हमने एग्जीबिशन की है, एग्जीबिशन करने से पहले हमें स्लैब डालनी है। स्लैब डालने के लिए दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे देखिए ये जो स्लैब हम डालेंगे, इस स्लैब को डालने के से पहले हमें यहाँ पे कुछ फिलिंग करनी पड़ेगी। ठीक है दोस्तों, इसके नीचे हमें फिलिंग करनी पड़ेगी। यहाँ पे हम जब फिलिंग करेंगे, फिलिंग करने के बाद में ही हम इसको रैम करेंगे, अच्छी तरह से पिक वर्क करेंगे, इसको अच्छी तरीके से फिट करेंगे। फिट करने के बाद ही दोस्तों हम इस पर स्लैब डालेंगे। स्लैब के डालने से पहले हमें दोस्तों ये करना ज़रूरी है, अगर हम यहाँ पे अर्थ फिलिंग नहीं करेंगे तो स्लैब हमारी अच्छी तरीके से नहीं सेट होगी। ठीक है दोस्तों, तो उसके लिए हमने यहाँ पे डायमेंशन ली हुई है, सेम एटीन फीट हमारी आ गई। उसके अलावा ये यहाँ पे इलेवन पॉइंट फाइव एट जो हमारे पास वैल्यू आई है वो मैं आपको बता चुका हूँ कैसे आई है। इसमें से हमने यहाँ पे थर्टीन पॉइंट ज़ीरो एट में से हमने जो माइनस किया वो ये माइनस किया था ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव, तो इसकी जो वैल्यू थी इलेवन पॉइंट फाइव एट इसकी जो वैल्यू आ गई थी। ठीक है दोस्तों, तो आपने सेम मैं ये ऐसे माइनस करना है। ये जो हमारी वैल्यू है, ये हमारे पास वैल्यू जो है वो नाइन इंच की वैल्यू है, जो हमारी वॉल की विड्थ है वो दोस्तों ये वो है। तो ये हमने हाफ ऑफ ली हुई है, दो विड्थ की वैल्यू है, तो एक की अगर हाफ लेंगे तो हमारी आएगी पॉइंट थ्री सेवन फाइव। ठीक है दोस्तों, तो मैंने यहाँ पे दो ली है लॉन्ग वॉल के लिए, जो हमने short wall sorry short wall के कंसीडर किए हैं। ठीक है दोस्तों, तो शॉर्ट वॉल के केस में हमने ये कंसीडर किया है। उसके अलावा दोस्तों जहाँ हमने आर सी सी स्लैब डालनी है रूम के लिए, तो दोस्तों उसके लिए हमने सेम जो एरिया कंसीडर करना है वो सेम यही रहेगा, क्योंकि दोस्तों हमने यहाँ पे अर्थ फिलिंग के लिए मैं आपको दिखा देता हूँ, हमने ये स्लैब डालनी है यहाँ पे। जब हम यहाँ पे ये सॉरी आर सी स्लैब दोस्तों हमारे पास ये आएगी, आप देख पा रहे हैं ये हमारे पास आर सी सी स्लैब है। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ है आर सी सी स्लैब, जो कि साढ़े चार इंच की डाली हुई है हमने यहाँ पे। जो उसके ऊपर सबसे फर्स्ट लेयर जो हमारी यहाँ पे आएगी और दोस्तों यहाँ पे आएगी आर सी स्लैब डालेंगे हम उसमें। ठीक है, लेयर ऑफ हॉट बिटुमिन डालेंगे। उसके अलावा दोस्तों हम इस पर मड फंस का डालेंगे और उसके ऊपर सबसे ऊपर जो टॉप पे जो लेयर है वो आएगी हमारी डेढ़ इंच की थिक टाइलिंग। अगर आप टाइलिंग नहीं करना चाहते तो आप वहाँ पे सीमेंट पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं, वो आप है। आप दोस्तों क्या करना चाहते हैं, मैंने यहाँ पे टाइलिंग यूज़ की है। ठीक है दोस्तों, तो ये जो आरसीसी के लिए दोस्तों मैंने यहाँ पे रेशियो यूज़ किया वो हमारे पास है एक डेढ़ तीन का है। ठीक है, एरिया लिया है वो एरिया हमारे दोस्तों जो हमारा एरिया सेम नीचे फ्लोरिंग के लिए आएगा वही सेम एरिया हमारे रूफ के लिए आएगा। रूफ में जो आरसीसी स्लैब हम डालेंगे उसके लिए सेम एरिया आएगा। ठीक है दोस्तों, उसके अलावा यहाँ पे मैंने जो शटरिंग का सेकंड पार्ट लिया हुआ दोस्तों, क्योंकि शटरिंग हमने एग्जीबिशन के लिए शटरिंग ली थी, ये एग्जीबिशन के लिए जो पहले ली थी वो शटरिंग एग्जीबिशन के लिए ली हुई थी, लेकिन दोस्तों जो सेकंड शटरिंग ली है वो मैंने ली है स्लैब के लिए। स्लैब के लिए दोस्तों मैंने इसकी हाइट इसलिए नहीं ली है, क्या कंसीडर की है, क्योंकि स्लैब डिपेंड करती है कि आप किस पे लगाओगे कितना होगा, तो उसका अकॉर्डिंगली आप एट ए टाइम पे उस अपने स्ट्रक्चर के हिसाब से ले सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो मैंने यहाँ पे सिंपली इसकी जो विड्थ है वो ये ली हुई है, और उसके अलावा जो हमारे पास है शॉर्ट वॉल की ये ली है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो टोटल हमारे पास वैल्यू ये आएगी है। दोस्तों होपफुली आपको ये estimate जो मैं समझाया वो समझ आया होगा। दोस्तों मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, नेक्स्ट टाइम मैं इसकी क्वांटिटी निकालने वाला हूँ इसी सेम सेम estimate की। मैं यहाँ पे आपको क्वांटिटी निकाल के दिखाऊंगा कि आपका सीमेंट कितना आएगा, सैंड कितना आएगा और आपको यहाँ पे एग्रीगेट की क्वांटिटी क्या होगी। मैं इसका सेकंड पार्ट लेके आने वाला हूँ। दोस्तों अगर आप सेकंड पार्ट देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि जो मेरे नेक्स्ट वीडियो आने वाले हैं वो आपको जल्द से जल्द मिल सके। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे मैंने अपनी पूरी कोशिश की आपको समझाने की। अगर दोस्तों आपको कुछ समझ ना आया हो तो मुझे बताइएगा, मैं आपको फिर से एक नए तरीके से बता दूंगा। और इस चैनल पे आपको सिविल से रिलेटेड और आईटी से रिलेटेड वीडियो मिलते रहेंगे। आप चाहें तो अगर आपको कोई कंप्यूटर से रिलेटेड कोई इशू है या फिर आप सिविल से रिलेटेड आपको कोई इशू है, आप किस चीज़ के लिए वीडियो बनवाना चाहते हैं, आप चाहें तो मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको वो बता दूंगा। ठीक है दोस्तों, वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा दोस्तों। Thank you.